सोयाबीन के तीनों शीर्ष उत्पादक प्रांतों, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र तथा राजस्थान में सोया रिफाइंड तेल का भाव पिछले कुछ समय से नरम बना हुआ है, लेकिन जानकारों का मानना है कि आगे इसमें ज्यादा गिरावट आने की संभावना नहीं है। हालांकि वैश्विक बाजार में सोयाबीन तेल का भाव पिछले दिन कुछ मजबूत हुआ था, क्योंकि ब्राजील में सोयाबीन का उत्पादन अनुमान घटाकर 15 करोड़ टन से नीचे निर्धारित किया गया था, लेकिन भारतीय बाजार पर इसका कोई खास असर नहीं पड़ा। इसका कारण यह है कि देश में पूर्व में आयातित सस्ते सोया तेल का भारी भरकम स्टॉक मौजूद है, जबकि स्वदेशी उत्पादन भी सामान्य बना हुआ है। इसके अलावा सोया रिफाइंड तेल की घरेलू मांग भी अपेक्षाकृत कमजोर है। केंद्र सरकार खाद्य तेलों का भाव निचले स्तर पर स्थिर रखने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है। सोयाबीन की औसत दैनिक आवक दो पचास से तीन लाख बोरी हो रही है और इसका दाम न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP से नीचे चल रहा है। लूज में इसका दाम 4,400 से 4,600 रुपये प्रति क्विंटल तथा प्लांट डिलीवरी भाव 4,600 से 4,800 रुपये प्रति क्विंटल चल रहा है। प्रमुख निर्यातक देशों और खासकर ब्राजील तथा अमेरिका में सोया तेल का अच्छा खासा स्टॉक मौजूद है, जबकि अर्जेंटीना में अगले महीने से सोयाबीन की नई फसल की कटाई तैयारी जोर पकड़ने पर स्टॉक में बढ़ोतरी का सिलसिला शुरू हो जाएगा। वहां इस बार सोयाबीन का शानदार उत्पादन होने की उम्मीद है। भारत में सोयाबीन तेल का आयात बढ़ने लगा है, इसलिए आगे दिनों में इसकी आपूर्ति एवं उपलब्धता की स्थिति सुगम ही रहेगी और कीमतों में ज्यादा उतार चढ़ाव नहीं आएगा। जहां तक sarson की बात है तो इसकी कीमत पहले ही घटकर काफी नीचे आ चुकी है। न्यूनतम समर्थन मूल्य पर इसकी सरकारी खरीद अगले महीने से शुरू होने की संभावना है। प्रमुख उत्पादक राज्यों की महत्वपूर्ण मंडियों में करीब चार से चार दशमलव पाँच शून्य लाख बोरी sarson की औसत दैनिक आवक हो रही है, जबकि क्रशिंग इकाइयों की मांग कमजोर है। बयालीस प्रतिशत कंडीशन वाली sarson का दाम भी दिल्ली में 5,300 से 5,400 रुपये प्रति क्विंटल तथा जयपुर में 5,400 से 5,425 रुपये प्रति क्विंटल बताया जा रहा है। केंद्र सरकार ने sarson का न्यूनतम समर्थन मूल्य 2022 से 23 सीजन के 5,450 रुपये प्रति क्विंटल से 200 रुपये बढ़ाकर 2023 से 24 सीजन के लिए 5,650 रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया है। इसी तरह सोयाबीन का समर्थन मूल्य 4,300 रुपये प्रति क्विंटल से 300 रुपये बढ़ाकर 4,600 रुपये प्रति क्विंटल नियत किया गया है। Bureau report, Market Times TV.